तो hello everyone, welcoming you to my YouTube channel Tuition Zone by Anshika. मैं आपके लिए एक्सरसाइज थ्री लेके आई हूँ डायरेक्ट इनडायरेक्ट से रिलेटेड, यानी कि आप बोल सकते हैं उसको reported speech. चलिए स्टार्ट करते हैं। क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं एक डाउट क्लियर करना चाहती हूँ। किसी ने मुझे कमेंट करके पूछा कि मैम जब आप reported speech को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलते हैं तो फिर आप क्वेश्चन मार्क क्यों नहीं लगाते? ठीक है, क्या पूछा मेरे से कि मैम आप क्वेश्चन मार्क लगाना क्यों भूल जाते हैं? जी नहीं, मैं भूलती नहीं हूं, मैं क्वेश्चन मार्क क्यों नहीं लगाती इसका ये रीजन है कि reported speech में जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बदलते हैं तो जो आपका क्वेश्चन मार्क है वो हट जाता है। अब कोई पूछेगा मैम क्यों हटता है, तो वो इसलिए हटता है क्योंकि जब हम reported speech में किसी भी चीज को चेंज करते हैं तो उस समय क्या होता है, हम किसी की कही गई बात को दोहराते हैं, यानी कि रिपीट करते हैं। ठीक है, तो डिट्टो का डिट्टो रिपीट नहीं करते हम, उसमें हम क्या करते हैं कि उसने ऐसा कहा कि वो वहां पे जाएगा, ऐसे बोलते हैं, या फिर हम बोलेंगे कि उसने पूछा कि क्या वो वहां पे जाना चाहता है, इस तरीके से। तो इधर आपका क्वेश्चन मार्क साइन साउंड नहीं आएगा। ठीक है, तो बस ध्यान रखिएगा जब आप यहाँ पे चेंज करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क मत लगाइएगा, मार्क्स ऐसे ही कट जाएंगे आपके। ठीक है, तो चलिए बहुत टाइम ले लिया आप लोगों का, अब हम स्टार्ट कर देते हैं अपनी क्लास। ओके, तो पहले रीडिंग होनी चाहिए, आप लोगों को मालूम ही है। संजय बोलता है I am surprise to see you here, मैं तो बहुत सरप्राइज हूं तुम्हें यहाँ पे देख के। इन दिल्ली, दिल्ली में। व्हेन डिड यू कम, तुम कब आए थे? तो मदन बोलता है आई केम हियर यस्टरडे, मैं कब आया था? यस्टरडे आया था। I have been offered a job here, मुझे तो यहाँ क्या मिल गई है, एक जॉब मिली है। ठीक है, तो अब इसे कन्वर्ट करते हैं। संजय टोल्ड मदन, संजय ने मदन को कहा। अब देखिए टोल्ड आया है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि यहाँ पे जब टोल्ड आता है तो आप क्या करते हैं, इसको चेंज करते हैं। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ, हम ए में सॉरी चेंज नहीं करेंगे, इधर दैट लगाएंगे, ये मैंने बताया था ना आपको। ठीक है, तो संजय टोल्ड मदन दैट, ठीक है, अब इसके बाद आप देखिए दैट ये आई जो है ना, आई की जगह आप क्या कर देंगे, चेंज करेंगे। क्या चेंज करेंगे, ही यूज करेंगे। आप बोलेंगे मैम ही क्यों यूज किया, क्योंकि यहाँ पे संजय की बात हो रही है कि संजय क्या हुआ, सरप्राइज हो गया था, तो उसके लिए हमने ही यूज किया क्योंकि वो एक मैन या बॉय है। ठीक है, दैट ही। अब देखिए यहाँ पे आपका कहाँ गया, इसको इरेज कर देती हूँ मैं, है ना, आपको दिख नहीं रहा होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए एम है। ठीक है, जब मैंने आपको लास्ट टेबल दिखाई थी, आपको एक बार फिर से दिखा देती हूँ मैं आपको टेबल, कहाँ गई टेबल, यहाँ पे है। तो इस टेबल में मैंने आपको बताया था कि जब हम इज आर एम लगाते हैं, यहाँ पे देखिए, हाँ यहाँ पे इज आर एम होता है तो आप उसकी जगह किसको क्या लिखते हैं, वॉज लिखते हैं, ठीक है, या फिर वॉज या वर का यूज करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे करते हैं चेंज, इज को मैं यहाँ पे एम को सॉरी चेंज कर देती हूँ वॉज में। He that he was surprised, verb की सेकेंड फॉर्म आई हुई है हमारी, तो हम उसको वैसा का वैसा ऐड करेंगे, सरप्राइज्ड, ओके, ठीक है। He was surprised to see you, to see, ये तो यहाँ तक ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखिए फिर से हमारा प्रोनाउन आया, यानी कि यू आया। तो यू मतलब किसके लिए यूज हो रहा है, मदन के लिए यूज हो रहा है ना, कि मैं तो बहुत सरप्राइज हूँ तुम्हें देख के, यानी कि मदन को देख के वो बोल रहा है तुम्हें देख के मैं यहाँ पे सरप्राइज हूँ। तो फिर यहाँ पे आएगा to see him in Delhi, Delhi में उसको देख के क्या है वो बहुत सरप्राइज है। यहाँ तक हमारा कंप्लीट होता है, ठीक है। अब बी पार्ट हम कर लेते हैं। व्हेन डिड यू कम, तुम कब आए यहाँ पे, तो इसको कन्वर्ट करते हैं। मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में, जब डब्ल्यू एच वर्ड होता है उसको हम वैसा का वैसा रहने देते हैं, तो हम व्हेन का व्हेन ही रखेंगे, ठीक है। डिड यू कम, तो डिड जो होता है वो आपका किसमें कन्वर्ट हो जाता है, लिख लीजिएगा एक बार, नोट करिएगा, हेड में, ठीक है। किसमें चेंज हो जाता है डिड आपका, हेड में, और इसके साथ वर्ब की हमारी कौन सी फॉर्म लगती है, थर्ड फॉर्म लिखती है, ठीक है, लिख लीजिएगा एक बार ध्यान से। तो व्हेन, इसके साथ आप क्या लगाएँगे, पहले तो सब्जेक्ट लगाएँगे। सब्जेक्ट यहाँ पे ही यूज होगा, आपको पता ही है, है ना, यू की जगह ही यूज करेंगे। व्हेन ही हैड, डिड की जगह आएगा हैड, और कम की थर्ड फॉर्म क्या होती है आपकी, ये देखिए कम, कम केम कम, ठीक है, यहाँ पे वापस आ जाएगा आपका कम, ये थर्ड फॉर्म के रूप में आया आपका कम, ठीक है। चलिए अब सी कर लेते हैं। यहाँ पे सी रीड करेंगे हम। आई केम हियर यस्टरडे, मैं वहां यहाँ पे कब आया, यस्टरडे आया था, तो उसका तो आपको कन्वर्जन बता दिया। ये देखिए मदन ने रिप्लाई किया that he had come there the previous day and added that, added that मतलब कि आगे भी उसने बताया। अब क्या बताया वो तो आपको आगे वाली लाइन से पता चलेगा। यहाँ पे है I have been offered a job here, मुझे एक जॉब दी गई है। तो आई की जगह आप यहाँ पे क्या लगाएँगे, यहाँ पे जो आई दिख रहा है ना आपको, उसकी जगह आप लगाएँगे अपना ही, यहाँ पे ही। अब आपको मैंने बताया था ये टेबल में कि हैव की जगह आपका यहाँ पे देखिए ये हैव है ना, उसकी जगह आप हैड यूज करेंगे, हैव बीन ये ना हैड यूज करेंगे। कैसे, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा हो तो आप टेबल में देखिए एक बार। और लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको ये टेबल किसमें दे दी थी, पीडीएफ फॉर्म में दे, दे दी थी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, देख लीजिएगा वो। तो यहाँ देखिए ये हैज बीन आ रहा है ना, है ना? तो वो किसमें चेंज हो जाएगा आपका? हैड में चेंज हो जाएगा, ठीक है? हैज और हैव हैड में चेंज हो जाएगा। तो चलिए कर देते हैं हैज और हैव। हम्म, ये नहीं, हाँ एक्सरसाइज थ्री। चलिए यहाँ पे मैं हैड लिख देती हूँ। ही हैड बीन, बीन तो था ही ना हमारा, बीन को क्यों छोड़े हम, है ना। चलिए तो इसको इस लाइन को इरेज कर देती हूँ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा offered a job here. Offered obviously हमारी थर्ड फॉर्म ही है, तो हम उसको ऑफर्ड ही रखेंगे। He had been offered a job, उसे क्या मिली है? एक जॉब मिली है। अब ये जो हेयर है ना, वो टेबल आप वापस से देखिएगा, हेयर को आप चेंज कर देते हैं देयर में, ओके। तो इस तरीके से हमने सारा का सारा कंप्लीट कर लिया इसको कन्वर्ट करके, है ना। एक्सरसाइज थ्री कंप्लीट होती है। कोई भी डाउट होने पे आप मुझे कमेंट बॉक्स कर सकते हैं, लिख सकते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया, हर कमेंट का मैं रिप्लाई देती हूँ, आप चेकआउट जरूर कीजिएगा। नेक्स्ट एक्सरसाइज मैं जल्द ही लाऊँगी, कुछ ही घंटों में। Thank you for watching and keep supporting our channel. Thank you so much.